महादेव एक जो है पंड़ जी है ध्याने इंद्र रागवेंद्र शर्मा जो है आश्रम श्री दादा दरवार वैदिक संस्कृत पाथ शाला जिला खड़वन प्राज्य मध्या प्रदेश भारत से हैं इनका कहना है कि आम की लकड़ी का यग्याद अनुष्ठानों में निशेद का वरिणन किस ग्रंथ में कृपया मार्ग दर्शन करें गुरुजी प्रणाम आपने जो कुछ दिन पहले लेख लिखा था कि आम की समिधा अवल में निशिद्ध है तो उसके बारे में बतला हिए वो लेख प्राप्त नहीं हो रहा है और भी तीन-चार लोगों के ये प्रशना आ चुके हमारे पास कई लोगों के ये प्रशन में सुन चुका हूँ कि आम की समिधा शास्त्रों में निशेद है कि ग्रेण है कुछ वर्श पहले जब लॉकडाउन था तब हमने एक लेख लिखा हुआ था कि आम की समिधा से हवन नहीं होना चाहिए इस दिशय पर तो उस पर लोगों ने कई शंकाएं भी की और कई लोगों का भ्रह्मनिवारन भी हुआ और कई लोग मान गए लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जिनका प्रचलन में ऐसा है कि वे कि आम की समिधा को ही हटात मंगाते हैं लिखते हैं कोई आमर की समिधा और वो भ्रह्म से प्रमाद से यह चल पड़ा है लोगों में भी यह सी व्याक्या है कि आम की समिधा से हवन होता है पर इसके उपर वड़ा चिंतन पूर्बक लेख लिखा गया है शास्त्री प्रमानों को रखते हुए जिसमें ये दर्शाया गया है कि आम की समिधा इत्याज कुछ विरिक्ष हैं जिन विरिक्षों का हवन में प्रयोग नहीं होना चाहिए तो इस सम्मंदी इनका प्रश्ण है तो देखिए आप लोग इसको सुनें और धारन करें और विचार करें कि बास्तम में आम की समिधा ग्रहनी है या नहीं है तो हमने कुछ दिन पहले जो लेख लिखा था उसी के आदार पर यहां वक्त अब्यदेंगे और बतलाएं ये शास्त्री प्रमाणों को रखते हुए देखिए शास्त्र में सर्वप्रथम तो ये बतलाया गया है जो मैं बतलाता हूँ कि यग्जिय में कौन-कौन से विरिक्ष की लकडी का प्रयोग होना चाहिए समिधा के रूप में तथा इध्म के रूप में स्रेष्ट है देखिए आन्यक शूत्रावली जो कर्मकांड का प्रमानों से संग्रह करने वाला बड़ा विसिष्ट ग्रंथ है प्रमान उसमें संग्रह किये गए हैं तो उसमें वायु पुरान का बचन देते हुए वे कहते हैं कि पलाश फल्कु न्यक्रोधा प्लक्षा श्वत्थ विकंक गिता उदुम्वरस्था बिल्लुवस्च चंदनो यगियास्च चये इसमें ये विक्ष बतलाए गए हैं ये विक्ष जो है यगि में विशेव रूप से गिरहन करना चाहिए ये यगिये विक्ष हैं समिधर थे समिधा के लिए और भी देखिए बचन इसमें आमबर का नाम नहीं आया है पहली बात तो यह आमबर का नाम नहीं आया अभी हम इसकी इंदी भी बितलाएंगे और दूसरा प्रमाण देखिए संसकार वासकर में संसकार वासकर जो गरंत है उसमें ब्रह्म पुरान का बचन देते हुए कहते हैं कि शमी पलास न्यक्रोध प्लक्ष बैकंग की तोद भवा और वईतसोद उंबरो बिल्वस्च नना सरलस्था शालस्च देवदारुस्च खदिरस्चेति याग्यका हा ये याग्यक विरिक्षा है इन दोनों में दोनों बचनों में लगवक समान विरिक्ष गिनाए गए हैं इन में किसी में भी आमर का गरण नहीं है जिन विरिक्षों से अवन होना चाहिए उन विरिक्षों के नाम है देखिए इसमें पलास जिसको कहते हैं ढाग या खैर क्या का चौला का जाता ढाग या चौला वो पलास विरिक्ष फल्गु वट पाखर पीपल विकंकत जिसको क कहीं कठेर भी कहते हैं कठेर और गूलर जिसको उदुम्बर कहा जाता है उमर भी कहते हैं लोग बेल वरिक्ष चन्नन सरल देवदारू शाल खैर और शमी तथा बेंत का वरिक्ष यह भी अवल में ग्रहन हैं दौनों में बेंतस दौनों जगे पर बेंत वरिक्ष जो एक बास का इदूसरा स्वरूप होता है दूसरे तरीका जिसों बेंत कहते हैं इसकी बंसी इत्याद बनती है कुछ टेबल कुरसी बनाता है वो बेंत उसका ग्रहन है अवन में देखिए तो इतने वरिक्ष इसमें गिनाए गए हैं इन वरिक्षों से अवन हो सकता है यह 15 वरिक्ष है देखिए यद्यपि सामा ने रूप से कांटे वाले वरिक्षों का निशेद किया जाता है इनका अवन नहीं हो सकता लेकिन बचन भलाग शमी याने च्होंकर जिसको कहते हैं और राजस्तान में खेजरी कहते हैं जिसको और बिल्लव इत्यादी जो वरिक्ष हैं जिनमें कांटे भी हैं लेकिन फिर भी बचन भलाग उनका यग्गिय में ग्रहन हैं यकी अकाश्ट के रूप में उनका ग्रहन किया गया है शास्त्रों में अब सास्त्रों में देखे तीन तरीके के बचन हैं एक तो बतलाए गए हैं कि ये यग्गिय वरिक्ष हैं इनका यग्गि में प्रियोग होना चाहिए और इनमें से कोई ये दिन नहीं मिले तो तो कहते हैं कि सर्वेशाम अप्यलावे तू सर्वेशाम एवयगिया हा ये वरिक्ष ये दिन नहीं मिले इनमें से ये तेशाम अप्यलावे इनमें से ये 15-16 वरिक्ष जो गिनाए इनमें से सभी का भाव हो कोई वरिक्ष मिले ही नहीं किसी की भी लकड़ी तो सर्वेशाम ये वैयागी का तो सभी विरिक्ष एग्य में گ्रहन कर लेना चाहिए अब सभी की अब भी प्याइथ कि क्या आगए हाईगी के सभी में कों-कूं का ग्रहन है और कौं का नहीं है ये यम का बचन है यम स्मृति का शहुनक गी का बचन है इस के अनुसार यह है कि कोई भी वरिक्ष की यगी समिधान लिए जा सकते हैं और दूसरा बचचन है अनिक सुत्रावली में भी का गया है कि तद अलावे सर्वबनस्पतिना या जो यगी वरिक्ष किनाएं ये यद्न नहीं मिले तो कोई भी विक्ष लेलेना परिन जिनका निष्याद है उनको मतलेना उन्यीक अर्थ यह उनी विक्षों का आपन में निष्य रॉक्षे किया गया है ते हैं घ्र二 हुई को जो चुना भी मना बतलाया Silva अथवा शास्त्र के द्वारा जिंजिन विर्ख्षों को निशेद कर दिया गया है उनको छोड़ करके और विर्ख्षों सभी को ले सकते हैं अभाव में तो वो निशिद वाले विर्ख्ष कौन से हैं उनको कभी नहीं लेना है देखें तो यह भी आनिक शुत्रावली में बतलाए गया है कि तिंदुक धवलाम्र निम्ब राज विर्ख्ष साल मल्या रत्ना कपित्थ को विदार विभीतक स्लेश्मा तक सर्वकंटक विर्ख्ष विवर्जितम इन विर्ख्षों को विवर्जितम इनको कभी नहीं लेना है तिंदुक माने तेंदू यसे बीडी बनती है धौ इसको धव कहते है कोई बड़ा जो है विरिक्ष रहता है कठोर लकड़ी वाला और तिंदुक धवल आमर आमर विरिक्ष ज्यान देना आम विरिक्ष का आमर विरिक्ष का भी निशेद है किसी भी अवन में कभी बी दखिए और निम्बा माने मुनीम का विरिक्ष राज विरिक्ष सेमर का पेर होता हismeली जिसको कहते हैंए रत्न का भी अवरिक्ष है कपित्थ माने कैंथ कैंथ की लगड़ी अवन में कभी नहीं डालना कचनार कचनार कपे और बहेडा जिसको बिभी तक आ गया बिभी तक माने बहेडा शलेश्मा तक माने होता लभेरा जिसको लिशोडा कहते हैं शलेश्मा तक उसका नाम है और कहते हैं सर्व कंटक व्रिक्ष भिवर्जितम और कांटेदार जिसने बभूल इत्यादी जो भी कांटेदार व्रिक्ष है उनका सबका त्याग करना वेर वेर है जैसे कांटे जिसमें होते हैं उन सबका त्याग करना तो अब इसका रह से क्या हुआ तो देखिए सर्वक प्रथम अब नीचे से चलते हैं जिन व्रिक्षों का सास्त्रों में निशेद किया गया है उनको तो कभी भी हवन में नहीं लेना तेंदू लसोडा आम कैद कचनार और ये जो कांटे वाले व्रिक्ष और भी जो गिनाए गए इनको तो कभी भी हवन में लेना ही नह जिनका बिधान किया गया है उन व्रिक्षों को लेना उत्तम है जिन व्रिक्षों को बिधान किया गया है उन व्रिक्षों का उन व्रिक्षों से अवन करना उत्तम है और वे व्रिक्ष मध्यम है कि उत्तम तो मिले नहीं उत्तम मिले नहीं और जो सास्त्र में लिखें वे नही नहीं है जिनका नाम लेकर गाऊच है परंत वें भी नहीं यह जिनका निशेत साल विरिक्ष का नाम नहीं आया जो साथवान होता उसका नाम नहीं आया तो कई विरिक्ष ऐसे तो जिन विरिक्षों का ना विधान है और न निशेद है तो विधान वाले विरिक्ष न मिलने पर उनको यद लिया जाता है तो विमध्यमा विमध्यम कहे गए ठीक है है वो अधम है उनको कभी नहीं लेना चाहिए ऐसा जो है आनिक सूत्रावली में लिखा हुगा है देख लीजाएगा तो यह अब देखिए कई लोगों ने बतलाया था कि देखिए तंत्र शास्त्र में और वहां इस तरीके से हवन करने का विधान है और वह हां आम की लगड़ी का अब देखिए कई लोगों को मानना ह की हम आरे बहुत दिनों से हवन होता है यह करते हैं वह करते हैं वहां पुष्ब में लिखा है फुष्ट्र कमें लिखा हुआ है यह Dé Lets इसमें हिंदी में लिखा हुआ है सामगरी किसी ने जोड़ी है बहुत है जैसे लिखते हैं करपूर चाहिए लॉंग इलाइची दूपदीप यह सामगरी लिखी होती है वहां बाद में लिख दिया है कि आम की समिधा इतने किलो अवन करने के लिए तो भई यह कोई प्रमान लोग उसको डाल लाएते देखिए यहां यागी मिमान सामें लिखा अरे वह सामगरी के लिष्ट किसी ने बाद में लिख दी या जोड़ दी या लोग जो लाते हैं उस तरीके से लिख दिया यह कोई शास्त्री प्रमान थोड़े है शास्त्र में किसी का बचन हो किसी भुरानेक और यह सांतिक पुष्टिक अवनों की बात चल लई है वह किस प्रसंग के कौन से अवन की बात है देखिए कंत्र में तो मारन मोहन बसीकरन और उच्याटन आदिक के संबंद में जो तामसी प्रवरती के जो हवन है उनमें हवन सात्विक राजस और तामस होता है तो हमने जो आमर की लकड़ी का निशेद बताया वो सात्व की अवन में निशेद है राजसी अवन में भी निशेद है वो जो तामसी अवन में की बात यह द्याब कर रहे हैं या कोई ऐसे मारन मोहन बसी करन और चाटन सा मोहन हादिक मैं होने वाले अवनों की बात कर रहे ह तो वहां सो जहर से भी अवन होता है, विश से, हरता लिका जहर है, विश है, हरता उससे अवन होता है, लोहे की कील से अवन होता है, मिर्ची से अवन होता है, सरसों के तेल में डूबो करके, कई अमिध्य पदार्थों का भी अवन होता है, किसी पुश्प से होता है, आईरवेद में बतला है कि जो रोग हो ध्यान देना जो आपको रोग है पेट का रोग है हाथ का रोग है कहीं भी रोग है उस रोग के निवारन की आईरवेद में जो और शदी लिखी है उस रोग के निवारन के लिए अवन करें यह लिखा हुआ तो यह तो एक अलग प्रका करने के लिए कोई करने के लिए यहां पत्ते का इसका होता है तो जो बात है वो तो तंत्रिक बात है आपको करना हो तो ठीक है हो और वो केवल उसी कारी के लिए वहाँ हो सकता ये बात चल लएए सात्विक अवनों की जहां आप किसी भी प्रकार के वईदी के समारत और पौराने के या मिस्र फद्दती से जो अवन करते हैं उनकी बात चल लएए तो वहाँ और ये भी बात हमारी नहीं है वहला हम कोन निशेद करने वाले होते हैं शास्त्रों में जो लिखा है आचारियों ने जो बतलाया है उसकी बात हम कर रहे है इसलिए जो निशेद है उसका परिवर्जन हो जाना चाहिए और भी द्यान से सुनिए बात कि यदि कहीं सास्त्र में किसी चीज़ का निशेद है और उसी चीज़ का दूसरे सास्त्र में बिधान है तो बिदिनिशेद आत्मत दो चीज प्राप्त हो रही है तब आप क्या करेंगे बोले निशेदो बली अक्त्वा निशेद बलवान है इसलिए उसका त्याद कर देना चाहिए अच्छा और निशेद बलवान क्यों है कैसे है इसका उधार्ण सुनिए देखिए आपको विल्कुल तुरंट समझ में आ जाएगा कोई खात्यपदार्त है दो आपके मित्र है और कोई लड़्डू या जो है रसगुले यो भी आपको पसंद है वो संभार रखा हुगा एक मित्र आपको दे रहा है दूसरा कह रहा है कि नहीं भाई या इसको मत खाना इसमें जहर है एक कह रहा है कि नहीं खाओ अच्छा है हम आपके मित्र है यार आप नहीं खा रहे है और दूसरा कह रहा है कि नहीं भाई हम भी आपके मित्र है इसको मत खाओ इसमें जहर है तो अब आप क्या करेंगे दोनों ही समान तुल्ले बलबिरोध है तुल्ले बलबिरोध होने पर क्या करें निशेद बजबान होता भाया हम इससे लड़्डू आपने दिया हम सम्मान कर रहे हैं लेकिन जे भी मित्रह जी कह रहा है और कुई बास्तम में कहीं हुआ तो अनर्थ हो जाएगा इसलिए इनक यह जूट बोलाएं निएकारें कि हमने देखा रहे कि यह देखा है नहीं देखा इनको अन्देखा करतया है лан इसी तरीके से कि जहां निशेद है और विधी जक्रापत होती है एक पर भी नहीं किसी भी आचारी कुप प्रामारी गौ्डूप तुक विधि प्राफ्ट हो भी नहीं है लेकिन अन्य विश्यों की भी बात बतला रहे हैं जो विधि निशेध समक्त हैं कई शास्त्रों में ऐसी चीज़ है जिसमें कहीं जगें पर विधि उसी चीजिकी दूसरे रिशी के द्वार निशेध किया गया है तो निशेध बलवा बतलाए गये ध्यान देना रिशियों ने इतने यगी विरिक्ष बतलाए उसमें उसका ग्रेंड नहीं किया आपको इन मैंसे कोई नहीं मिला फिर कह दिया गया कि हमने जो निशेद बतलाएं इनको छोड़ दो और दुनिया वर में कितने तरीके के विरिक्ष हैं किसी को भी ल ले लो परिशियों निशेद हमने किये दसबंद्रा पेड इनको छोड़ दो दुनिया में और किसी को भी ले लेकिन फिर भी प्रवृति निशेद में होती है कि सहज प्रवृति जीव की निशेद में होती है जिस तरीके से पानी धरक करके नीचे ही जाएगा आपने आप उपर जा नहीं सकता जे में उलू का एं तमपर नेहा जैसे अंदकार में उलू की सहज प्रवृति होती है कोई करता थोड़ी है कि तुम अंदकार से प्रेम करो उसे अच्छा लगता है तो इसी तरीके से मनुष्य की सहज प्रवृति अधर्म के प्रति होती है ठीक है तो उससे त्याग करना सहज प्रवृत्ती का यही तो धर्म है तो सहज प्रवृत्ती का त्याग करके बिजी बचनों में निष्ठा रखना यही स्रेष्टता है इसी से कल्यान है इसी का सास्त्रों में विधान किया गया है इस द्रिष्टी से अब आप लोग समझ गए होंगे कि जो ब्रिक्ष सास्त्र ने निष्एद बतलाए हैं उनका कभी भी कहीं भी किसी भी अवन में प्रयोग नहीं होना चाहिए इसी के अंदर अम्र आता है तो आम्र के ब्रिक्ष का इस रूप में समिधा रूप में प्रयोग नहीं होना चाहिए हाँ आम के पत्तों का पंच पल्लम में विधान है आम कोई निष्एद व्रिक्ष नहीं है कि ऐसा निष्एद नहीं है आत नहीं लगाया जाए घर में नहीं लगाया या बाहर इत्याद नहीं लगाया जाए बाग न लगाया आम खाया नहीं जाए आम का भगवान को निवे बहुत दिनों से होता है वे पंड़ जी कराते थे ये कराते थे तो वही भ्रम है जो शास्तर में निशेद है यह उनसे पहले के बचन ऐसा नहीं उनके बाद में जो बचन बनाए गए इसलिए इनका परिपालन अवश्य होना चाहिए हरा हरा महादे